हेलो गईज, विल्कम बैक टू टेलिवूड अपडेट्स इस वड़ो में बात करने वाले हैं तारक महता का उल्टा चश्मा के बारे में तो गईज, पिछले कई महीनों में, अक्चुली पिछले कुछ सालों से बहुत कॉंट्रोवर्सिस हुई है इस सीरिल के रिलेटिड कई एगजेट्स हुए हैं, लेकिन सबसे अदा जिसके बारे में चर्चा रहती है वो है दया भावी की एगजेट या फिर रिटर्न, यानि कि सीरिल में वापस आएएगी या फिर नई इतने सालों से सीरियल में नए है दया का character जो की main character है यही時 के सवाल भी बार बार हर इंटर्वियू में असित मोडी जो की शो के producer हैं उनसे पूछे जाते हैं तो कई बार वो updates वगेरा देते होते हैं और अभी recently interview में उन्होंने एक recent latest update दिया है दिशा वकानिया फिर दया बैन के रिटर्न के बारे में तारग महता का उल्टा चश्मा में तो उनका ये कहना है कि दिशा वकानी उनकी बैहन जैसी हैं और वो यही होप कर रहे हैं कि दिशा वकानी सीरिल में वापस आ जाएं वो बहुत ही आइकॉनिक है पूरा इंडिया जानता है उसे और बेस्ट आप्शन यही रहेगा कि वो वापस आ जाए लेकिन उनका यह कहना है कि वो उन्हें फोर्स तो कर नहीं सकते बहुत देर से वेट करा है उनका लेकिन अभी तक वो वापस आने की गेरेंटी उनकी नहीं है तो इसी के कारण वो नई दया भी side by side ढूंड रहे हैं लेकिन उनका कहना है वो बिलकुल perfection जाते हैं जो replacement हो वो बिलकुल पूरी तरह से perfect होने चाहिए इसी करके वो इतना time लगा रहे है तो एक तरफ वो दीशयवकानी का भी पूरा try कर रहे हैं कि वो show में वापस आ बहुत महीनों पहले आपको बताया था कि रीसेनली तारग में था वाले फोकस करने पुराने अक्टर्स वापस लाने के लिए काफी अपकमिंग एपिसोड में आपको नई चीजें देखने को मिलेंगी और उसके बाद फिर नई बावरी आई थी नए नटुगा का नए प्रफेक्ट रिप्लेस्मेंट मिले या फिर दिशावकानी वापस आ जाए तो यही दो ऑप्शन अभी के लिए कंसेडर करे जा रहे हैं वही चीज जो मैंने काफी महीनों पहले आपको बताई थी और अब असित मोदी ने रिसेंटली अपडेट में भी यही चीज कही है त इस नए स्टेटमेंट में असित मोदी ने ये भी कहा है कि जो भी होगा भले इदिशावकानी होंगी या फिर कोई और एक्टर्स लेकिन दयागा करेक्टर जो है वो जल्द ही देखने को मिलेगा आपको लेकिन इनका जल्द का मतलब है कुछ महीने तो लगी जाएंगे बिकोज ओबियसलि ये चीज़ तो सही है कि रीपले вопросыल ढूंड़ना इतने बड़े character का इतने famous character का easy नहीं होता बिलकुल भी आसान नहीं है और बिलकुल perfection ही ढूंडना पड़ेगा वरना फैंस बिलकुल भी पसंद नहीं करेंगे और वैसे भी पिछले कुस सालों में तार्ग मैता कि TRP डाउन गई है और अगर main character ही अच्छा नहीं होगा अगर अच्छी replacement नहीं होगी तो TRP और डाउन जाएगी definitely तो एक काफी मुश्किल चीज है I think वो time ले रहे हैं इसमें तो सही चीज ही कर रहे हैं और उनको इतने time लेने के बाद फिर perfect replacement के साथ ही आना चाहिए या फिर दिशा वकानी को ही serial में return करवाना चाहिए लेकिन वो सब तो दिशा वकानी के उपर है उनकी तरफ से कोई भी update अभी तक नहीं है मैंने तो personally कई सालों पहले तारक मेता देखना बंद कर दिया था और इसके old episodes still देखता रहता हूँ बट नई episodes कभी नहीं देखता लेकिन जो लोग देखते हैं आप comment section में जरूर बताइए कि आप miss करते हैं दया के character को देशा पकानी को serial में वापस देखना चाहते हैं फिर नहीं आपकी क्या राय है इस चीज़ पर सब टीवी तारक मेता और इस दया की situation पर जो भी upcoming updates होंगे जो कि आने वाले हफतों में और आने वाले महीनों में हमको देखने को मिलेंगे उसके लिए हमारे चैनल से जुड़े रहे हमारे चैनल को सबस्क्राइब जरूर कर लिजी और साथ में जो बेले के नहीं उसे दवा कर और पे क्लिक कर लिजी ताकि सारी सब टीवी तारक में तक अपडेट्स आप तक पहुँचती रहे और फिलहाल के वीडियो में तरह हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अभी के लिए चलता हूँ गुडबाए